क्योंकि आज हमारी राइड का चौथा दिन है और चार दिन से मैं नहाने के लिए मुझे नहीं मिला। और पंगा तो आज सुबह भी इसी बात से शुरू हुआ था। तो हुआ ये था कि परसों हमने नाइट स्टे किया था सिसु में। सिसु के बाद हमें चलना था। सुबह मैंने वहाँ से छः, साढ़े छः बजे करीब अपनी राइड शुरू कर दी थी। उसके बाद मैं पहुँचा था सरचू। ऑक्सीजन की दिक्कत मुझे पिछली बार सरचू में बहुत ज़्यादा आई थी, इसलिए मैंने सरचू में ना रुकने का फैसला लिया और मैं आगे बढ़ा। आगे बढ़कर मैं पहुँच गया पांग। पांग तक आने का सफ़र मेरा बहुत ही ज़्यादा बेकार, बहुत ही ज़्यादा ऑफ रोड वाला रहा। जो सड़कें पिछले साल तक बहुत अच्छी बनी हुई थी, वो बिल्कुल टूट गई थी। जब मैं पांग पहुँचा तो पांग से, पांग में मैंने देखा मौसम एकदम ख़राब है, ऑक्सीजन की भी दिक्कत वहाँ पर भी जो कि तो स्थिति थी, क्योंकि पाँच हज़ार मीटर के आसपास पांग की हाई एल्टीट्यूड है। तो उससे करीब 120 किलोमीटर था उपसी। उपसी तो आना पॉसिबल नहीं था, लेकिन मैंने ठान लिया कि जहाँ तक भी जाएंगे जाएंगे। गुड मॉर्निंग दोस्तों, रात काफ़ी लंबा सफ़र हो गया सिसु से उपसी तक। उपसी से वैसे अभी है बीस किलोमीटर उपसी यहाँ से, उससे पहले एक जगह पड़ती है, इसका नाम कंफर्म नहीं है, अभी नींद में हूँ, अभी उठा हूँ। कल शरीर भी जो है जवाब दे गया था, क्योंकि रात में दस बज गए यहाँ पर आने में, और रास्ते का जो सफ़र था बड़ा भयंकर सफ़र था। तांगलांगला पास पर इतनी ज़बरदस्त आइस, ब्लैक आइस रोड के ऊपर, और बहुत ख़तरनाक रास्ता, उसकी वीडियो भी आएगी। बाकी रात मैंने एक कमरा ले लिया था और यहाँ पर हमारा सामान बिखरा पड़ा है। तो हमने यहाँ पर आकर सबसे पहले अपने कैमरे की बैटरी वैटरी सब सारी पावर बैंक पावर बैंक सब चार्ज कर लिया। और अब आपको दिखाते हैं कमरे के बाहर का व्यू, कुछ ऐसा नज़ारा कमरे के बाहर, सनराइज एकदम हमारे गेट के बाहर से। और अभी ज़रा सॉक्स वगैरह पहन ले, उसके बाद बाहर निकलते हैं, दिखाते हैं आपको व्यू। तेल की स्थिति काफ़ी कम है, तो हम जो एक्स्ट्रा कैरी करके लाए थे वो तेल डाल देते हैं इसमें। इसमें भी थोड़ा सा कम हुआ है, आप देख सकते हैं कैन बाहर से गंदी है, वैसे तो हमने पन्नी लगा रखी थी इसके अंदर। कल भयंकर ऑफ रोडिंग होने के कारण हमारा ये जो लद्दाख कैरियर था, इसका यहाँ से जो पत्ती थी वो टूट गई है। हमने भी यहाँ लोहे का तार बांधा हुआ है। बाकी ऑफ रोडिंग बहुत ज़्यादा और कुछ ऐसी हालत जिगर की। देखते हैं, पानी लगवाएंगे इसको, इंजन को छोड़कर बॉडी पर इसकी और चैन वैन साफ करवाएंगे।
कुछ ऐसी हालत। बाकी अभी तक का जो सफ़र बहुत अच्छा, इसके अलावा कुछ और दिक्कत हमें नहीं आई है। ये है आंटी का रेस्टोरेंट या ढाबा या जो भी कहेंगे। लद्दाख में आपको इस तरीके के काफ़ी मिलेंगे, बड़े छोटे वैसे तो सभी तरीके के होते हैं। ये उपसी की ओर से आता हुआ ये ट्रक। इस जगह का नाम है रूपचे और ये पड़ती है अगर आप कारू लेह की ओर से आ रहे हैं तो ये पड़ेगी आपकी उपसी से 20 किलोमीटर आगे। अगर आप मनाली की ओर से आ रहे हैं तो तांगलांगला से ये अगला स्टॉपेज यही पड़ेगा आपका रूपचे। और ये इसके बीच की दूरी है करीब 80 से 90 किलोमीटर। इसके बीच में आपको कोई भी रुकने के लिए कोई स्टे नहीं मिलेगा, ना कोई आबादी, केवल जंगल का ही रास्ता है। तो हमारी मजबूरी भी थी यहाँ पर पहुँचना और इसी चीज़ का ये लोग फ़ायदा उठाते हैं। तो भैया गौर से देखो इस रेस्टोरेंट को, आगे से आओगे अगर लद्दाख में तो पहले रेट मोल भाव कर लेना, उसके बाद यहाँ पर बैठना। मैंने लद्दाख में ऐसा होटल रेस्टोरेंट या रूम स्टे कहीं नहीं देखा। रात में रेट कुछ और बोला और सुबह फिर कुछ और। ऐसे धोखाधड़ी वाले करने वाले लोगों से थोड़ा बचो। और पैसे न देने पर पुलिस को बुलाने की धमकी भी दी जाती है। तो भैया प्रदेश में पुलिस भी इनकी होती है और रेस्टोरेंट के मालिक भी खुद होते हैं, इसलिए मैंने इनके पैसे जमा कर दिए। अब मैं यहाँ से निकलूँगा। ये मेरे साथ वैसे तो मैं लद्दाख दूसरी बार आया हूँ, लेकिन पहली बार हुआ है कि किसी ने मजबूरी का फ़ायदा उठाया है। इन लोगों के बारे में मैं इतनी तारीफ़ें करता हूँ जितनी कम है, लेकिन पहली बार मुझे ऐसा धक्का लगा तो मेरा मूड बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो गया। मैं यहाँ पर नहीं रुकूँगा, चाय नाश्ता वगैरह भी नहीं करूँगा, मैं चलूँगा आगे। तो चलते हैं अब यहाँ से, चलेंगे उपसी की ओर।